नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर जो HARYANA GK QUIZ और डेली मॉक टेस्ट की सीरीज चली हुई है उसका पार्ट नंबर 16 है और पहले जो 15 पार्ट है उनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अपनी अच्छी तैयारी के लिए और न्यू क्वेश्चंस के लिए आप या रिपीटेड क्वेश्चंस के लिए आप ये जो मॉक टेस्ट की और जीके क्विज की सीरीज इसको देख सकते हैं। और अपने जो एचएसएससी के एग्जाम हैं जिनको बताया जा रहा है कि दिसंबर से वो स्टार्ट हो रहे हैं, उनके लिए आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए कम से कम समय आपका लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको बताने की इन वीडियोज़ में हम कोशिश करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। पहला क्वेश्चन जी, Haryana में प्रस्तावित कुम्हारिया नाभिकीय संयंत्र का स्थल कहाँ है? Option A Faridabad, option B Shahabad, option C Hisar, option D Fatehabad. तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी है फतेहाबाद। तो जो कुम्हारिया नाभिकीय संयंत्र का जो स्थल है या केंद्र है वो आपका फतेहाबाद के अंदर स्थित है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। आज का हमारा दूसरा प्रश्न है वो भी देख लेते हैं। Haryana पंचायती राज अधिनियम, Haryana पंचायती राज अधिनियम कब लागू किया गया? ऑप्शन ए 22 मई उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन बी 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन सी 22 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, ऑप्शन डी 22 मई उन्नीस सौ चौरानवे। तो फ्रेंड जो पंचायती राज अधिनियम है वो हमारा 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौरानवे को लागू किया गया Haryana के अंदर। और जो पंचायत में जो एजुकेशन सिस्टम लागू किया गया या अनिवार्य योग्यता लागू की गई वो सबसे पहले राजस्थान ने लागू की, Haryana ने उसके बाद दूसरे नंबर पर Haryana ने जो है शिक्षा इसमें लागू की गई थी। ठीक है, और भारत में जो स्थानीय स्वशासन का जनक लॉर्ड रिपन को माना जाता है। किसको? लॉर्ड रिपन को भारतीय स्वशासन का जनक माना जाता है। ठीक है, जैसे कि मैंने आपको बताया राजस्थान ने 2014 में शैक्षणिक योग्यता लागू की थी और 7 सितंबर 2015 को Haryana ने पंचायती राज चुनाव में शैक्षणिक योग्यता लागू की और यह अब Haryana देश में दूसरा राज्य बने। इंपॉर्टेंट और अहम क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम के लिए। सभी फ्रेंड से रिक्वेस्ट करूंगा कि शेयर किया करें भाई वीडियो को, तभी मजा आता है काम करने में। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन आधुनिक युग के कवि माने जाते हैं? Option A Mastram, option B Didar Singh, option C Madhav Prasad, option D Mrigendra Singh. तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो आपका option number A Mastram. Mastram जो है आधुनिक युग के कवि माने जाते हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। Haryana में हाथी पुनर्वास एवं अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? Option A Panchkula, B Yamunanagar, C Ambala, D Kaithal. तो फ्रेंड्स जो हाथी पुनर्वास और अनुसंधान केंद्र है ये आपका यमुनानगर जिले के अंदर स्थित है। ऑप्शन बी यहाँ पर आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यमुनानगर जिले में बंसनतौर जंगल है। कौन से जंगल है? बंसनतौर नामक जंगल है, जहां पर ये हाथी पुनर्वास और अनुसंधान केंद्र की स्थापना की गई है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। जो प्रसिद्ध गायिका ऋचा शर्मा का संबंध, प्रसिद्ध गायिका ऋचा शर्मा का संबंध किस जिले से? रोहतक, फरीदाबाद, हिसार, अंबाला। तो ऋचा जो शर्मा है उनका संबंध आपका फरीदाबाद से। ऋचा शर्मा का संबंध गायिका है ये, फरीदाबाद से इनका संबंध है। सोनू निगम वो भी गायक हैं, उनका संबंध भी फरीदाबाद से है। और अगर आ जाए यशपाल शर्मा का संबंध किससे? यशपाल शर्मा का संबंध सिनेमा से है। किससे? सिनेमा से। और पुरुषों के द्वारा पहने जाने वाली टोपी जिसको हम क्या कहते हैं, खंडका भी कह देते हैं या खंडवा भी कह देते हैं। सुभाष घई, अशोक घई दोनों भाई रोहतक से, निर्माता निर्देशक मैंने आपको बताया। उसके बाद टीपी अग्रवाल सोनीपत से हैं, केपी कौशिक रोहतक से। टीपी अग्रवाल सोनीपत और केपी कौशिक रोहतक से हैं, याद करें। रणदीप हुड्डा रोहतक से, जूही चावला कहाँ से आपकी? अंबाला से। परिणीति चोपड़ा, जूही चावला और ये दोनों आपकी अंबाला से। इसके अलावा सुषमा स्वराज भी अंबाला से थी। ये चीज़ें हैं जिनका आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? विकास कृष्ण, सुमन बाला। विकास कृष्ण के सामने दिया कुश्ती, सुमन बाला के सामने hockey, Santosh Yadav volleyball, Sandeep Singh boxing. तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो आपका option number B Suman Bala hockey. तो ये सही सुमेलित है, बाकी गलत है। विकास कृष्ण हमारे बॉक्सिंग से संबंध है और जो संतोष यादव वो पर्वतारोही, इन्होंने दो बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की है। संदीप सिंह हमारे हॉकी से जुड़े हुए खिलाड़ी हैं जो अभी फिलहाल Haryana के खेल मंत्री भी हैं। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। इसमें भी सही जोड़े का चयन करना है। कपाल मोचन कहाँ पर लगता है, ब्रह्म सरोवर कहाँ है, पांडु पिंडारा कहाँ, स्थल बोर कहाँ है? तो Brahm Sarovar Kurukshetra, option number B आपका सही है। इसके अलावा पांडु पिंडारा, जींद स्थल बोर रोहतक और कपाल मोचन का जो मेला आपका वो यमुनानगर के अंदर लगता है। बहुत बढ़िया जी, बस शेयर की है भाई चीज़ों को। सत्रहवें एशियाई खेलों में Haryana के किस खिलाड़ी ने कुश्ती में स्वर्ण पदक जीता? अनिल फोगाट, योगेश्वर दत्त, सुनील कुमार, नितिन गुलिया। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो है योगेश्वर दत्त, जो अभी बड़ौदा से, कहाँ से? बड़ौदा से भारतीय जनता पार्टी बीजेपी के कैंडिडेट हैं उपचुनाव में। ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। दस तारीख को जिनका रिजल्ट आएगा, तीन तारीख को वोटिंग हुई है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। निम्न में से कौन Haryana के राज्यपाल नहीं रहे हैं? जयसुखलाल, जीडी तपासे, राव वीरेंद्र सिंह, धनिक लाल मंडल। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी। तो राव वीरेंद्र सिंह Haryana के राज्यपाल नहीं रहे, ये Haryana के दूसरे मुख्यमंत्री थे और पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। अगर सीरीज में पूछ लिया जाए तो दूसरे और पहले गैर कांग्रेसी पूछ लिया जाए तो राव वीरेंद्र सिंह। अगला प्रश्न है हमारा, Haryana का साहित्य निम्न सभी भाषाओं में समृद्ध है सिवाय, Haryana का साहित्य निम्न सभी भाषाओं में समृद्ध है सिवाय हिंदी, पाली, ब्रिज, उर्दू। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो आपका पाली है। तो पाली को छोड़कर हिंदी में भी, ब्रिज में भी, उर्दू में भी हमारा साहित्य है, Haryana का जो साहित्य है वो समृद्ध है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। इसमें भी आपको क्या करना है, सही मिलान करना। हथिनी कुंड चंडीगढ़, सूरजकुंड यमुनानगर, सुखना झील गुड़गांव, दमदमा फरीदाबाद। तो आपको करना क्या है, इसमें सही मिलान करना। हथिनी कुंड बैराज यमुनानगर के अंदर है, ठीक है। सूरजकुंड मेला फरीदाबाद के अंदर लगता है, सुखना झील चंडीगढ़ के अंदर, तो दमदमा झील गुड़गांव के अंदर। तो इस प्रकार से आप इसको मैनेज कर लेंगे सभी चीज़ों। अगला फिर से वही क्वेश्चन आ गया जी, निम्न में से कौन सा युग्म गलत है, इसमें बताना गलत कौन सा है। तो निर्मल गुलिया जिम्नास्टिक लिखा, गुरप्रीत कौर भाला फेंक, सुनीता सिंह दौड़, गीता जुत्शी निशानेबाजी। तो फ्रेंड्स इसमें जो गलत है ऑप्शन नंबर डी है आपका, क्योंकि गीता जुत्शी जो है वो एथलेटिक्स से निशानेबाजी से नहीं है, ठीक है। तो गुरप्रीत जो निर्मल गुलिया जिम्नास्टिक बिल्कुल से, गुरप्रीत कौर भाला फेंक ये भी ठीक है, सुनीता सिंह दौड़ से हैं, और अगर आ जाए दलेल सिंह वो वॉलीबॉल से हैं। राजपूत शैली चित्रकला का विषय है, राजपूत शैली चित्रकला का विषय भगवान कृष्ण का जीवन, महाभारत, रामायण, यह सभी। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, यह सभी। तो महाभारत के बारे में अगर पूछ लिया जाए, महाभारत का प्रसिद्ध युद्ध कहाँ हुआ, कुरुक्षेत्र में, कितने दिन तक हुआ, यह अठारह दिन तक हुआ। इस चीज़ का भी आप ध्यान रखेंगे। राव तुलाराम का जन्म कब हुआ? राव तुलाराम रेवाड़ी में इनका जन्म हुआ था। कब हुआ? अठारह सौ चौबीस, अठारह सौ पच्चीस, अठारह सौ छब्बीस, अठारह सौ सत्ताईस। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो आपका अठारह सौ पच्चीस। तो राव तुलाराम का जन्म नौ दिसंबर कब हुआ? राव तुलाराम का जन्म रेवाड़ी में नौ दिसंबर अठारह सौ पच्चीस ईस्वी को राव पूर्ण सिंह के घर पर हुआ था। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। Haryana सरकार द्वारा किस वर्ष को बालिका शिशु वर्ष घोषित किया गया? दो हज़ार पाँच, दो हज़ार सात, दो हज़ार छह, दो हज़ार आठ। तो फ्रेंड्स Haryana सरकार ने बाईस सितंबर दो हज़ार छह, बाईस सितंबर दो हज़ार छह को बालिका शिशु वर्ष घोषित किया। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत हुई? उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ पचपन। तो फजल अली आयोग की जो रिपोर्ट थी वो नाइनटीन फिफ्टी सिक्स यानी कि उन्नीस सौ छप्पन में इसको प्रस्तुत किया गया था। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा पशुपालन फार्म Haryana में कहाँ पर स्थित है? No doubt about that, Hisar के अंदर। ऑप्शन देखने की भी जरूरत नहीं है, एशिया का सबसे बड़ा पशुपालन फार्म हमारा हिसार के अंदर स्थित है। अगर एनडीआर आ जाए, NDRI national dairy research institute Karnal के अंदर उन्नीस सौ पचपन में स्थापना हुई थी। गेहूं अनुसंधान संस्थान उन्नीस सौ अठहत्तर करनाल के अंदर है ये भी, ठीक है। अगर पशु आ जाए, पशु, राष्ट्रीय पशु ये भी करनाल के अंदर 1985 1985 में, और भैंस आ जाए तो हिसार के अंदर। इन चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। दोनों पचासी में इनकी स्थापना हुई। केंद्रीय मिट्टी लवणता ये भी करनाल के अंदर है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है HSSC exam point of view को ध्यान में रखते हुए। Haryana के किस जिले में, Haryana के किस जिले में वनीकरण क्या है, Haryana के किस जिले में वनीकरण हेतु विशेष ध्यान दिया जा रहा है? कुरुक्षेत्र, भिवानी, जींद, हिसार। तो फ्रेंड्स इसका जो सही आंसर है वो आपका कुरुक्षेत्र है, क्योंकि यहाँ पर हर साल गीता जयंती समारोह होता है, इस वजह से इसमें जो वनीकरण के लिए विशेष ध्यान दिया जाता है। निम्न में से कौन सा लोक नृत्य Haryana राज्य का नृत्य है? Haryana राज्य का नृत्य है बाउल, यक्षगान, धमाल और बिहू। तो फ्रेंड्स इसका सही आंसर है धमाल, ऑप्शन सी यहाँ पर है इसका बिल्कुल सही आंसर। Haryana का नृत्य धमाल है। परिणीति चोपड़ा कहाँ से संबंध रखती? मैंने आपको बताया परिणीति चोपड़ा अंबाला से संबंध रखती हैं। इसके अलावा सुषमा स्वराज भी अंबाला से संबंध रखती हैं। Grand old man of Punjab, grand old man of Punjab के नाम से कौन जाने जाते हैं? Option A Pandit Nekiram Sharma, option B आपका है Pandit Deendayal Sharma, option C Lala Muralidhar, option D Rao Tularam. Rao Tularam का जन्म 1825 को रेवाड़ी में हुआ, तो grand old man Lala Muralidhar. Nekiram Sharma ने संदेश नामक पत्रिका लिखी, तो लाला मुरलीधर को grand old man of Punjab कहा जाता है। यह आ गया जी, लाला मुरलीधर का जन्म कहाँ पर हुआ? अंबाला, पलवल, पंचकूला, यमुनानगर। तो लाला मुरलीधर का जन्म पलवल में हुआ था। लाला मुरलीधर जिन्हें grand old man of Punjab कहा जाता है, इनका जन्म सन 1850 ईस्वी में Haryana के पलवल जिले में एक अग्रवाल परिवार में हुआ। इनके पूर्वज उसके बाद अंबाला में आ बसे थे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। सिंधु सभ्यता के अवशेषों हेतु प्रसिद्ध मिथाथल कहाँ पर अवस्थित है? तो मिथाथल एक सिंधु सभ्यता के अवशेष यहाँ पर मिलते हैं। सिंधु सभ्यता का स्थल था, ये भिवानी जिले में पाया जाता है। कहाँ पर है सिंधु सब, ये आपका सिंधु सभ्यता का मिथाथल? मिथाथल हमारा भिवानी जिले में स्थित है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। अगला प्रश्न भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। निम्न में से कौन सही सुमेलित है? इसमें आपको सही सुमेलित करना है। बड़खल झील फरीदाबाद बिल्कुल सही, यही हमारा ठीक है। बड़खल झील फरीदाबाद के अंदर, तो ऑप्शन ए सही है। भिंडावास खापड़वाल मैंने आपको बताया दोनों झज्जर के अंदर है। ब्रह्म सरोवर कुरुक्षेत्र के अंदर है। दमदमा झील गुड़गांव के अंदर है। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। पंजाब का शेर अथवा पंजाब केसरी से कौन प्रसिद्ध है? फ्रेंड्स आज का अंतिम प्रश्न है। एक बार फिर जाने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा शेयर किया करें वीडियो को, मजा आता है, सीरीज ऐसे ही चलती रहेगी लगातार कंटिन्यूसली जब तक आपका सिलेक्शन नहीं होता है। तो पंजाब का शेर व पंजाब केसरी के नाम से लाला लाजपत राय को हम सभी जानते हैं। किसको जानते हैं? लाला लाजपत राय को, पंजाब का शेर या पंजाब केसरी के नाम से। अब इनका जन्म कहाँ पर हुआ वो भी बता देता हूँ और कब हुआ। अट्ठाईस जनवरी अट्ठाईस जनवरी अठारह सौ पैंसठ ईस्वी को इनका जन्म पंजाब के मोगा में एक बनिया परिवार में हुआ था। ठीक है, इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद।